तो यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन क्या है, गलत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, for a sandy soil the maximum and minimum void ratio E max and E minimum का दे, मान दे रखा है, and the existing void ratio यानी कि नेचुरल कंडीशन में जो है वॉइड रेशियो का मान पॉइंट सिक्स फाइव है। द रिलेटिव डेंसिटी ज्ञात करना है, तो हमको रिलेटिव डेंसिटी बताना है। तो relative density, relative density I D बराबर, देखिए रिलेटिव डेंसिटी को डेंसिटी इंडेक्स बोलते हैं, रिलेटिव डेंसिटी बोलते हैं, डिग्री ऑफ डेंसिटी बोलते हैं, तीन नाम बोलते हैं, ठीक है ना। D E G R double E degree of density, और इसके बाद से density index, density I N D E X, ठीक है। तो डेंसिटी इंडेक्स, रिलेटिव डेंसिटी और डिग्री ऑफ डेंसिटी जो है इसको बोलते हैं। तो यहाँ पे I D का मान बताना है, तो I D बराबर ई मैक्स का मान दे रखा है पॉइंट सेवन फाइव, ई मिनिमम का मान दे रखा है पॉइंट फोर, और यहाँ पे नेचुरल कंडीशन में ई का मान दे रखा है पॉइंट सिक्स फाइव। तो I D बराबर होता है E max minus E, E क्या होता है नेचुरल कंडीशन में, upon E max minus E minimum, ठीक है। तो यहाँ पे सारा दे रखा है, आप इस फार्मूले में रखे हो रखोगे तो आंसर आएगा जो वो सही हो जाएगा, ठीक है। सिंपल तरीके से ये निकल जाएगा। तो इसका जो आंसर आएगा उसे मैं बता देता हूँ क्या आएगा। तो इसका आंसर आएगा डी वाला ऑप्शन पॉइंट थ्री जो है इसका आंसर आने वाला है, तो इसको आप सही कर लेंगे। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, ए Soil कोहेसिव Soil, ठीक है ना, cohesive soil yield a maximum dry density, gamma D का मान दे रखा है सोलह kilo newton per metre cube, gamma D का मान दे रखा है, और during standard Proctor compaction test if the specific gravity दे रखा है two point six five, what would be the void ratio. तो देखिए गामा डी बराबर हमको पता है G gamma W upon one plus E, तो हमको ई कैलकुलेट करना है, और गामा डी का मान दे रखा है सोलह kilo newton per metre cube और जी का मान दे रखा है टू पॉइंट सिक्स फाइव, और गामा डब्लू का मान यहाँ पे देखिए ये किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब में देकर दे रखा है, तो गामा डब्लू का मान रखेंगे nine point eight one kilo newton per metre cube, ठीक है ना। तो इस फार्मूले में सिंपल तरीके से रखेंगे तो यहाँ से निकल आएगा वॉइड रेशियो का मान। तो यहाँ पे वॉइड रेशियो का मान आने वाला है पॉइंट सिक्स टू फोर, तो इसको कर लेंगे।
अगला क्वेश्चन है, दिया गया है गीली मिट्टी का भार, तो गीली मिट्टी का भार दिया गया है, ठीक है, वो पार्शियली सैचुरेटेड हो सकती है या सैचुरेटेड हो सकती है 1.2 केजी। सूखी मिट्टी का भार दे रखा है 1 केजी और मिट्टी का आयतन दे रखा है seven one point two four, seven one four point two nine centimetre cube. विशिष्ट गुरुत्व दे रखा है 2.7। तो मिट्टी के सूखे घनत्व यानी कि ड्राई डेंसिटी की बात कर रहा है, ठीक है। तो ड्राई डेंसिटी हमें ज्ञात कर रखना है, वो भी केजी पर मीटर क्यूब में। तो ड्राई डेंसिटी बराबर क्या होता है, W S weight of soil solid upon में वॉल्यूम, ठीक है। क्या होता है, weight of soil solid upon में वॉल्यूम। और इसको लिख सकते हैं ऐसे भी, mass of soil solid M S upon में वी क्यू, ठीक है। तो mass of soil solid upon में वॉल्यूम, तो ये कित, इसका मात्रक कित, क्या आएगा, इसका मात्रक आएगा केजी पर मीटर क्यूब और इसका मात्रक आएगा kilo newton per metre cube, ठीक है। तो हमको ये वाला करना है, तो हमने M S upon V Q ये ले रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सूखी मिट्टी का भार दे रखा है ना, सूखी मिट्टी, तो अगर मृदा सूखी रहेगी, अगर कोई Soil सूखी है तो उसमें क्या होगा, उसमें वाटर नहीं होगा, उसमें वाटर क्या होगा, नहीं होगा, उसमें क्या होगा, एयर होगा। तो एयर का भार कोई होता है, एयर का भार नहीं होता है। तो जो भार होगा वो क्या होगा, मृदा के कणों का। तो जो भार होगा वो मृदा के कणों का। तो यहाँ से क्या दे रखा है, सूखी मिट्टी दे रखा है, यानी कि एम एस मृदा कणों का भार दे रखा है वन के जी, ठीक है ना। क्या दे रखा है, वन के जी, ठीक है। तो हमको तो के जी मिल गया और मीटर क्यूब। तो देखिए Soil, जो Soil है उसका आयतन दे रखा है, Soil का आयतन जो है seven one four point two nine centimetre cube जो है दे रखा है, Soil का आयतन दे रखा है। तो हमने देखा ना अभी आ, क्या था, गामा डी बराबर क्या था, एम एस अपान में वी क्यू। तो ये वी क्या है, टोटल जो है Soil का आयतन है, मृदा कणों का भार अपान में Soil का आयतन। तो मृदा कणों का भार वन है और Soil का आयतन जो है seven one four upon seven one four point two nine. अब ये देखिए सेंटीमीटर क्यूब में है, ठीक है ना। अब इसको हमको मीटर क्यूब में चेंज करना है। तो आप जानते हैं कि सौ सेंटीमीटर जो होता है वो एक मीटर के बराबर होता है। तो एक सेंटीमीटर कितना हो जाएगा, एक बटे सौ मीटर के बराबर हो जाएगा। अब इस एक बटे सौ को अगर लिखेंगे तो कितना लिखेंगे, ten to power minus two metre. तो यहाँ पे सेंटीमीटर के जगह पे ten to power ten to power minus two metre और इसका जो है होल क्यूब कर देते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, केजी पर मीटर क्यूब में चेंज हो गया। तो अब ये ten to power minus two है, इसकी पावर थ्री है, तो ये कितना हो जाएगा, ten to power minus six, और माइनस सिक्स है तो ये अगर बटे से ऊपर चला जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, प्लस, ठीक है ना। तो ten to power six upon seven one four point two nine, तो ये कितना हो जाएगा, ten to power six upon seven one four point two nine, ये हो गया। तो ये किसमें हो गया, के जी पर मीटर क्यूब में, ठीक है। तो अब देखिए, अब टेन टू पावर सिक्स में seven one four point two nine का जो भाग दे देंगे तो जो आएगा वही ड्राई डेंसिटी हो जाएगी। तो ten to power six six है ना, तो यहाँ पे देखिए तीन चार पाँच छः, अब इसमें जो है seven one four point two nine से भाग जो हम दे दे रहे हैं तो कितना आ गया, एक तीन नौ नौ नौ। तो इस नौ को जो है करेंगे तो ऑलमोस्ट क्या है, ये चौदह सौ के है, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, चौदह सौ। तो आंसर देखिए क्या दे रखा है, आंसर यहाँ पे पहला वाला चौदह सौ दे रखा है, तो यही क्या करेंगे, सही कर देंगे, ठीक है। चौदह सौ के जी पर मीटर क्यूब, इसका क्या होगा, सूखे घनत्व का, इसका जो है सूखा घनत्व हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, फॉर ए ग्रेनुलर Soil, कड़ों वाली Soil है, with increasing void ratio, void ratio increasing, void ratio increase the critical hydraulic gradient. तो क्रिटिकल हाइड्रोलिक ग्रेडियंट क्या होता है, आई बराबर जी माइनस वन अपान में वन प्लस ई। तो ग्रेनुलर करो वाली Soil है, तो अगर वॉइड रेशियो का मान बढ़ाओगे, यहाँ पे वॉइड रेशियो का मान बढ़ाओगे तो हाइड्रोलिक ग्रेडियंट का मान क्या होगा, कम होगा ना। ये बढ़ेगा तो नीचे वाली टोटल वैल्यू बढ़ेगी और ऊपर वाली उतने ही रहेगी। तो जब टोटल जैसे चार बट्टे में मान लीजिए कि दो है, तो अभी कितना आ रहा है, ये दो आ रहा है। अब चार बट्टे में हम कर दें आठ कर दें तो अब कितना आएगा, पॉइंट फाइव आएगा। तो आपने देखा नीचे वाली वैल्यू बढ़ रही है तो टोटल जो मान है इसका क्या आ रहा है, कम आ रहा है। तो वॉइड रेशियो जब बढ़ेगा तो आई का मान क्या होगा, कम होगा। तो इसमें पहला वाला ऑप्शन जो है क्या है, पहला वाला ऑप्शन जो है डिक्रीज, तो पहला वाला ऑप्शन ही क्या कर देंगे, सही कर देंगे, वो डिक्रीज करेगा। डिक्रीज मतलब होता है घटना, कम होना, तो यह क्या होगा, कम होगा। अगला क्वेश्चन है the ratio of weight of water to the weight of solid. तो क्या होता है, वाटर कंटेंट बराबर होता है वेट ऑफ वाटर अपन में वेट ऑफ सॉलिड। तो इसको क्या बोलते हैं, वाटर कंटेंट। तो यहाँ पे देखिए बी वाला ऑप्शन क्या दिया रखा है, वाटर कंटेंट, वॉइड रेशियो आप जानते ही हैं, डिग्री ऑफ सेचुरेशन पता ही है, पोरोसिटी पता ही है, सब कुछ पता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन है क्या है, in a wet soil mass, wet soil mass कह रहा है एयर ऑक्यूपाइड वन सिक्स, उसमें जो एयर ऑक्यूपाइड है, एयर जो वॉइड्स, सॉरी उसमें एयर वन बाई सिक्स है ऑफ इट्स वॉल्यूम, इसके आयतन का वन बाई सिक्स जो है एयर है, और वाटर जो घेर रखा है अपना जगह वो वन बाई थर्ड घेर रखा है इसके टोटल आयतन का, ठीक है। तो टोटल आयतन का, तो यहाँ पे क्या बताना है हमको, वॉइड रेशियो बताना है, ठीक है। तो चलिए वॉइड रेशियो बता देते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये कोई पार्शियली सैचुरेटेड Soil है <clears throat> और यहाँ पे इसका टोटल वॉल्यूम जो है वी है, ठीक है ना। तो ये जो एयर है इसमें एयर है वन बाई सिक्स क्या है, वी है, और वाटर क्या है one by one by three V है, ठीक है। अब टोटल आयतन भी है और ये नीचे वाला क्या है, वॉल्यूम ऑफ Soil सॉलिड है, और वॉल्यूम ऑफ वाटर जो है वन बाई थर्ड भी है, टोटल आयतन का एक बटा तीन गुना, और एयर जो है टोटल आयतन का एक बटा छः गुना हो, ठीक है। तो ये वाटर प्लस एयर का आयतन मिलके क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स जो होता है, वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स क्या होता है, volume of air plus volume of water, ठीक है। तो ये वाटर और प्लस एयर का आयतन मिलके क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स। तो चलिए इसको जोड़ लेते हैं, वन बाई सिक्स और वन बाई थ्री, तो one by six plus one by three, तो यहाँ पे सिक्स हो जाएगा और यहाँ पे वन हो जाएगा और यहाँ पे टू हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा थ्री बाई सिक्स, तो ये कितना हो जाएगा वन बाई टू। तो वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स का मान कितना आएगा, one by two. Volume of voids का मान कितना हो गया, दोनों को हमने जोड़ दिया तो कितना हो गया वन बाई टू वी, ठीक है ना। तो अब वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स का मान जो है वन बाई टू हो गया, तो अब जो वॉल्यूम ऑफ Soil सॉलिड है उसका भी क्या हो जाएगा आयतन वन बाई टू, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमें वॉइड रेशियो बताना है, तो वॉइड रेशियो क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स अपान में वॉल्यूम ऑफ Soil सॉलिड, तो यहाँ पे रख देंगे तो कितना आ जाएगा वन। तो यहाँ पे वन जो है नहीं दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे वन जो है नहीं दे रखा है, तो ये सवाल क्या हो जाएगा, गलत, ठीक है ना। तो हमारा वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स क्या आ रहा है, वन बाई टू वी आ रहा है, और टोटल आयतन वी है, तो वी क्या होता है, टोटल आयतन volume of soil solid plus volume of voids होता है। तो वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स का मान वन बाई टू वी यहाँ पे रख दोगे जब, तो ये वॉल्यूम ऑफ Soil सॉलिड का मान कितना आ जाएगा, इसका भी मान आ जाएगा वन बाई टू वी। अब दोनों का मान सेम हो गया, तो हमको पोरोसिटी वॉइड रेशियो निकालना है, तो वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स अपान में वॉल्यूम ऑफ Soil सॉलिड होता है। तो जब ये करोगे तो इसका वैल्यू जो आएगा वो आएगा वन, और यहाँ पे ऑप्शन में कोई वन दिया ही नहीं है, तो ये सवाल क्या है, गलत है, ठीक है ना, ऑप्शन नहीं दिया है, तो इसका मान कितना आ रहा है वन, तो ये हम लोगों का लगाए हैं जो वो सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
For a given, for a given sandy soil whose soil grain are spherical, grain क्या है, स्फेरिकल है, और शेप क्या होता है, shape spheric, grain are shape in spherical in shape and size, shape and uniform size, the, their theoretical void ratio. तो अगर, तो यहाँ पे थियोरेटिकल वॉइड, वॉइड रेशियो पूछ रहा है और वो क्या है, अम, ग्रेन के साइज जो है यूनिफॉर्मली हैं और सेम साइज के हैं, ठीक है ना, यूनिफॉर्म साइज के हैं। तो इसका जो मैक्सिमम जो वॉइड रेशियो होता है वो होता है point nine one, point nine one, और जब डेंस कंडीशन में होंगे तो कितना होगा, पॉइंट थ्री फाइव, ठीक है। और एन का मान कितना होगा लूज कंडीशन में, एन का मान कितना होगा पॉइंट फोर सेवन, और एन मिनिमम, एन मैक्स का मान है पॉइंट फोर सेवन और एन मिनिमम का मान कितना होता है पॉइंट टू सिक्स, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, पॉइंट कहाँ गया, point nine one theoretical condition में, ठीक है। अगर लूजली पैक रहेगा तो, अगर डेंसेस्ट पैक रहेगा तो पॉइंट थ्री फाइव होगा, और पोरोसिटी का मान अगर लूजली पैक है तो पॉइंट फोर सेवन होगा, अगर डेंसेस्ट पैक है तो पॉइंट टू सिक्स होगा। इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, a soil has percentage air voids, percentage air voids लिखा है, ठीक है, परसेंटेज एयर वॉइड्स। तो यहाँ पे एन ए का मान दे रखा है, एन ए, एन ए बराबर होता है वॉल्यूम ऑफ एयर अपान में total volume. The order of thirty percent, it has porosity point four, the air content. तो एन ए बराबर होता है ए सी इंटू एन, जो परसेंटेज एयर वॉइड्स होता है वो एयर कंटेंट और पोरोसिटी के गुणनफल के बराबर होता है। तो क्या कह रहा है यहाँ पे जो है ए एयर दे रखा है, परसेंटेज एयर वॉइड्स दे रखा है, पोरोसिटी दे रखा है, एयर कंटेंट निकालना है। तो एन ए बराबर ए सी इंटू एन, तो ए सी बराबर क्या हो जाएगा, एयर कंटेंट बराबर N A upon N A upon N, ठीक है ना। तो एन ए का मान कितना है तीस और पोरोसिटी का मान कितना है पॉइंट फोर, तो इसको तीस को चेंज करेंगे तो ये फ्रैक्शन में दशमलव तीन जीरो अपान में दशमलव चार जीरो, तो तीन बटे चार हो गया। तो थ्री बाई फोर्थ को क्या बोलते हैं, तो इसको अगर करोगे तो पाँच छः के तीस और पाँच आठ चालीस, फिर दो तिया छः, दो चौके आठ, तो तीन बटे चार है, तो तीन बटे चार का मतलब होता है पचहत्तर परसेंट, ठीक है ना। तीन बटे चार को अगर सौ से गुणा करोगे तो चार से ये कटेगा तो पच्चीस बार में कटेगा, और पच्चीस से कितना हो जाएगा पचहत्तर, तो पचहत्तर प्रतिशत। तो या, या फ्रैक्शन में चेंज करोगे तो पॉइंट सेवन फाइव। तो पहला वाला ऑप्शन जो है सही कर देंगे। पहला वाला ऑप्शन दिया दे रखा है point seven five. Void ratio of soil, अब ई का मान दे रखा है पॉइंट नाइन और पोरोसिटी पूछ रहा है, तो एन बराबर ई अपान वन प्लस ई होता है, इस फार्मूले पे कर लेना। आंसर बताने की ज़रूरत नहीं है, फार्मूला जो आएगा आंसर वही सही कर देना। A partially saturated sample, a partially saturated sample of a soil has unit weight, partially saturated है, ठीक है ना, तो उसका यूनिट वेट यानी कि गामा टी दे रखा है एंड स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखा है, जी का मान दे रखा है, मॉइस्चर कंटेंट, मॉइस्चर कंटेंट भी दे रखा है, तो पूछ रहा है degree of saturation, degree of saturation. तो देखिए यहाँ पे हमको जी पता है और हमको डब्लू पता है और हमको क्या चाहिए, और हमको ई चाहिए, ठीक है ना। तो ई जब मिल जाएगा तो जी डब्लू बराबर एस ई, इस फार्मूले पे रखेंगे तो डिग्री ऑफ सेचुरेशन एस का मान जो है निकल जाएगा। तो हमको केवल ई कैलकुलेट करना है। तो चलिए मैं ई बता देता हूँ कैसे कैलकुलेट होगा। तो गामा टी बराबर फार्मूला होता है G gamma W one plus W अपान में वन प्लस ई, ठीक है ना। तो गामा टी का मान पता है, ये देखिए ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में दिया है, तो यहाँ पे ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में रख देंगे, जी का मान दे रखा है और गामा डब्लू का मान भी वन रख देंगे, ठीक है। वो इसका ग्राम वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब इसका जो वैल्यू होता है, ठीक है। तो इसका मान वन रख देते हैं और one plus water content twenty percent रखा है तो यहाँ पे पॉइंट टू रख देंगे और यहाँ से ई बस बचेगा तो ई कैलकुलेट कर लेंगे और जो आएगा वो जी डब्लू बराबर एस ई। तो यहाँ पे ई का मान आ गया और जी डब्लू का मान तो दे ही रखा है, तो यहाँ से एस निकल जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं छोड़ देता हूँ। तो इसका जो आंसर आएगा वो बी वाला सही होगा, सॉरी ए वाला, सी वाला सही होगा, ठीक है ना। नाइन्टी टू परसेंट जो है इसका आंसर आने वाला है, तो इसको लगा लेना आप। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, what is the ratio of volume of air voids, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ एयर वॉइड्स यानी कि V A to the volume of total voids, तो वॉल्यूम ऑफ टोटल वॉइड्स क्या होता है, वी बी। तो अब इसको पूछ रहा है क्या कहेंगे, तो इसको ए एस सी कहते हैं, एयर कंटेंट। एयर कंटेंट बराबर क्या होता है, volume of एयर अपान में वॉल्यूम ऑफ टोटल वॉइड्स। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है एयर कंटेंट सही हो जाएगा। परसेंटेज वॉइड्स जो है पोरोसिटी को बोलते हैं, एन को बोलते हैं परसेंटेज वॉइड्स, पहला वाला जो ऑप्शन है परसेंटेज वॉइड्स जो है एन को बोलते हैं। एयर कंटेंट हमने बता दिया, पोरोसिटी, पोरोसिटी भी एन ही को बोलते हैं, ठीक है। देखिए दो दो नाम दिया है। और यहाँ पे परसेंटेज एयर वॉइड्स जो है एन ए को बोलते हैं, ठीक है ना। तो तीनों के तीनों बता दिए। अगला क्या क्वेश्चन कह रहा है, अब इसमें मिलाना है सूची एक और सूची दो से मिलान कीजिए। सूची को मिलाना है तो चलिए मिलाते हैं। क्या क्या दिया है, पोरोसिटी दिया है, एयर कंटेंट दिया है, वाटर कंटेंट दिया है, स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया है। तो सब पता ही है आपको। तो एयर कंटेंट जो क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ एयर, देखिए वॉल्यूम ऑफ एयर वॉइड्स अपान में वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स, तो ये पहला वाला जो मिल रहा है वो ये हो गया। और स्पेस वाटर कंटेंट क्या होता है, तो देखिए बी वाला क्या देखा है, वेट ऑफ वाटर अपान में वेट ऑफ सॉलिड, तो बी वाला का ये हो गया। फिर unit weight of soil solid upon में यूनिट वेट ऑफ वाटर, ये हो गया स्पेसिफिक ग्रेविटी का। और जो लास्ट वाला बचा ये वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स अपन में total volume of soil mass, तो ये क्या हो गया, ये वाला, ठीक है ना। तो ए का डी हो गया, तो देखिए ए का डी दे रखा है बी वाले में, तो इसको सही करेंगे। और बी के लिए वन हो गया, ठीक है, तो यहाँ पे बी के लिए वन नहीं दिया है। फिर सी के लिए बी हो गया, तो सी के लिए बी भी नहीं दे रखा है। और डी के लिए सी हो गया, तो डी के लिए सी भी नहीं दे रखा है। तो कौन सा सही होगा, तो देखिए ये ऑप्शन लग रहा है गड़बड़ है, ठीक है ना। ऑप्शन क्या है, गड़बड़ है। और यहाँ पे जितनी भी सारी चीज़ें हैं वो सही हमने मिलान किया है, तो आप देख लेना, ठीक है, वो सही है। ऑप्शन गड़बड़ दिया है तो सवाल ही गलत है, सवाल नहीं गलत है, ऑप्शन गलत दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दो सौ चौवालीस नंबर क्या है, in the water content, if the water content of fully saturated soil mass hundred percent, तो वाटर कंटेंट क्या है, हंड्रेड परसेंट है, then the void ratio of the sample, तो वॉइड रेशियो क्या होगा, तो देखिए जी डब्ल्यू बराबर एस ई, तो वाटर कंटेंट हंड्रेड परसेंट दिया है तो वो Soil क्या होगी, पूरी तरीके से सेचुरेट होगी, है ना।
फुली सैचुरेटेड कह रहा है, फुल्ली सैचुरेटेड और वाटर कंटेंट का मान हंड्रेड परसेंट रखा है। तो जी बराबर क्या हो जाएगा, जी इंटू हंड्रेड को फ्रैक्शन में बदलेंगे तो one plus degree of saturation क्या हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट को बदलेंगे तो वन और इंटू ई। तो वॉइड रेशियो जो है स्पेसिफिक ग्रेविटी के बराबर हो जाएगा, है ना, वॉइड रेशियो स्पेसिफिक ग्रेविटी के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, independent to the specific gravity of soil, ये गलत है, equal to specific gravity of void ratio of sample is equal to specific gravity of soil. तो ये बी वाला ऑप्शन ही सही है, तो इसे हम सही कर देंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the water content in soil, the water content in soil is, तो वाटर कंटेंट क्या होता है, डब्ल्यू बराबर वेट ऑफ वाटर अपन में वेट ऑफ Soil सॉलिड। तो ऑप्शन देखिए, रेशियो ऑफ वॉल्यूम कह रहा है तो पहले ही छोड़ देंगे, वॉल्यूम कह रहा है तो छोड़ देंगे, वेट ऑफ वाटर कह रहा है और यहाँ पे वॉल्यूम कह रहा है तो इसे भी छोड़ देंगे, और लास्ट वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, weight of water to the weight of solid. ठीक है, the ratio of volume of voids V V to volume of voids in the soil in its volume V to define as, तो वी वी और वी इसको क्या कहते हैं, इसको पोरोसिटी कहते हैं या परसेंटेज वॉइड्स कहते हैं, ठीक है ना। तो पहला वाला ऑप्शन ही सही है और बाकी तीनों ऑप्शन तो बताने की ज़रूरत नहीं है। ये वॉइड रेशियो है पता है, डिग्री ऑफ सेचुरेशन भी पता है, और मास डेंसिटी क्या है, डेंसिटी बराबर घन द्रव्यमान बटा में आयतन होता है, तो ये मास डेंसिटी हो जाएगा, मास अपान में वॉल्यूम, ठीक है। तो ये हो गया ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, the compacted dense sand is, the compacted dense sand is approximately equal to relative density, the relative density, relative density of a aggregate dense sand. तो यहाँ पे रिलेटिव डेंसिटी यानी कि I D की बात कर रहा है और कॉम्पैक्टेड सैंड कह रहा है, ठीक है ना। तो देखिए अगर कोई यहाँ पे सैंड है तो अगर वो लूज कंडीशन में है तो उसमें जो है वॉइड रेशियो का मान होगा वो ई का मान होगा वो ज़्यादा होगा। अगर वो पूरी तरीके से डेंस कंडीशन, देखिए डेंस कहने का मतलब है पूरी तरीके से कॉम्पैक्टेड है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसमें वॉइड्स जो हैं वो सारे के सारे ख़त्म हो गए हैं। इसका मतलब है कि वो जितना कॉम्पैक्ट हो सकता था, उसके पार्टिकल जितना पास पास आ सकते थे उतना पास पास आ गए हैं, अब वो पास पास नहीं आ सकते, फिर भी उनमें जो है बहुत कम मिनिमम जो है वॉइड बचा हुआ है, ठीक है ना। मिनिमम क्या बचा हुआ है, वॉइड्स।
तो जब पूरी तरीके से कॉम्पैक्टेड है, डेंस है, तो डेंसिटी इंडेक्स का मान जो है क्या होगा, ये ज़्यादा होगा, है ना। तो हंड्रेड परसेंट नहीं होता कभी भी, हंड्रेड परसेंट से कम ही रहता है, लेकिन मैक्सिमम होगा। तो यहाँ पे एक सौ बीस दे रखा है वन पॉइंट टू, तो ये गलत हो जाएगा। और यहाँ पे फोर, यहाँ पे सिक्स और यहाँ पे पॉइंट नाइन फाइव, तो मैक्सिमम है। तो डेंसिटी इंडेक्स का मान होता है जीरो से बड़ा, जीरो से बड़ा या हंड्रेड या हंड्रेड से छोटा, तो हंड्रेड से हमेशा छोटा ही रहता है। तो यहाँ पे पॉइंट नाइन फाइव दिया है, तो इसी को क्या करेंगे, सही कर देंगे, है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि dry density of soil, sorry एक मृदा प्रतिदर्श की पोरोसिटी सरंध्रता दे रखी है, एन का मान दे रखा है, एन का मान दे रखा है, जी का मान दे रखा है और मृदा का शुष्क घनत्व ज्ञात करना है और गामा डब्ल्यू का भी मान दे रखा है। तो गामा डब्ल्यू बराबर जी गामा डब्ल्यू अपन में वन प्लस ई, ठीक है। तो ई हमको नहीं दिया है, एन दिया है, तो ई बराबर हम ज्ञात कर लेंगे एन अपन में वन माइनस एन से, तो इसको आप कर लेंगे, मैं छोड़ देता हूँ और ऑप्शन भी नहीं है यहाँ पे, छूट गया है, तो सही कर लेंगे। अगला है the relationship, the relationship between air content of soil and degree of saturation S R. तो air content plus degree of saturation बराबर क्या होता है, वन। तो अब यहाँ से सही कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए एयर कंटेंट बराबर क्या हो जाएगा, वन माइनस एस आर, तो सी वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही। If the degree of saturation in a partially saturated soil, degree of saturation S R का मान दे रखा है साठ percent, then the air content of the soil. तो जब डिग्री ऑफ सैचुरेशन का मान साठ परसेंट है और दोनों अभी देखा हमने कि ए सी प्लस एस आर बराबर क्या था, वन, यानी कि हंड्रेड परसेंट, ठीक है ना। तो एस आर का मान साठ दे रखा है तो ए सी का मान कितना हो जाएगा, चालीस परसेंट, तो सही कर दोगे आप। तो पहला वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही। फिर a dry soil has specific gravity one point three five, dry soil है उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी वन पॉइंट थ्री फाइव दे रखा है, ठीक है ना। If the specific gravity of soil, specific gravity of soil two point seven, soil का स्पेसिफिक ग्रेविटी टू पॉइंट सेवन दे रखा है, then the void ratio is. तो अब यहाँ पे जो है वॉइड रेशियो का मान हमें बताना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इफ ए ड्राई Soil है, Soil क्या है पूरी तरीके से सूखी है, तो हमें वॉइड रेशियो का मान बताना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, देखिए हमने पढ़ा है गामा डी बराबर, गामा डी बराबर जी गामा डब्लू अपान में वन प्लस ई, ठीक है ना। तो देखिए ड्राई Soil है, ठीक है, ड्राई Soil की स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.35 दिया है, तो जी डी स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या हो गया ड्राई Soil का, और अपान में गामा डी ये ड्राई Soil का वेट डेंसिटी अपान में गामा डब्लू वाटर का वेट डेंसिटी। तो जी डी का मान दे रखा है और इसमें गामा डब्लू से इधर गुणा कर देंगे तो हमें क्या पता चल जाएगा, ड्राई डेंसिटी पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये 1.35 दे रखा है और यूनिट नहीं है तो इतना कम है, तो इसका मतलब ये ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में दे रखा है, ठीक है ना। तो गामा डी का मान क्या हो जाएगा, वही हो जाएगा 1.35। तो गामा डी का मान कितना आ गया, गामा डी का मान कहाँ गया, गामा डी का मान कितना आ गया 1.35। अब गामा डी पता चल गया, जी पता चल गया, और गामा डब्लू को जो है 1 लेंगे तो ई निकालना है, वॉइड रेशियो, वॉइड रेशियो निकालना है तो गामा डी बराबर क्या हो जाएगा, जी गामा डब्लू अपान में वन प्लस ई। तो ये पता है, ये पता है, ये पता है, तो ई निकाल लेंगे। तो इसके मैं छोड़ दिए देता हूँ, इसको मैं क्या करता हूँ, छोड़ देता हूँ, ठीक है। अगली क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्या दे रखा है, the specific gravity of a saturated soil sample, specific gravity of a saturated soil sample 2.78, water content 17%, what would be the void ratio of a sample. तो सैचुरेटेड Soil दिया है ना, तो एस बराबर क्या है, 1 है, जी बराबर क्या है, 2.78 है, और वाटर कंटेंट बराबर क्या है, 17%। तो फार्मूला पता है जी डब्ल्यू बराबर एस ई, तो यहाँ से आप कर लोगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the bulk density of a compacted, bulk density यानी कि गामा डी की, गामा टी की बात कर रहा है, compacted sub grade is 1.85 gram per CC, यानी कि ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है ना, इसका कहने का मतलब ये है। If the moisture content W का मान दे रखा है, देन द ड्राई डेंसिटी, तो गामा डी बराबर, गामा डी बराबर gamma T upon one plus W, तो गामा टी दे रखा है और डब्लू दे रखा है, तो आप गामा डी निकाल लोगे।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। वॉइड रेशियो दे रखा है, वाटर कंटेंट दे रखा है, ग्रेविटी दे रखा है, तो डिग्री ऑफ सेचुरेशन निकालना है तो निकाल लोगे। इसके में भी वही है, when the when the pores of a soil are fully water then soil is called. तो जो वॉइड्स हैं ये Soil है, और ये जो पूरे के पूरे वॉइड्स हैं, वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स है, ये टोटल वाटर से भरा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा, फुल्ली सेचुरेटेड हो जाएगा ना। जितने भी सारे अगर वॉइड्स हैं, जितने वॉइड्स हैं अगर वाटर से भरे हुए हैं तो उसे हम बोलेंगे फुल्ली सेचुरेटेड। तो क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन जो है फुल्ली सेचुरेटेड हो जाएगा, ठीक है। यदि मृदा का सकल भार कुल कुल वेट दिया है और उसके ठोस कणों का भार दिया है डब्ल्यू एस, तो जलांश बताइए। तो वाटर कंटेंट पूछ रहा है, तो वाटर कंटेंट बराबर क्या होता है, weight of water upon weight of soil solid. तो वेट ऑफ Soil सॉलिड दे रखा है और टोटल वॉल्यूम दे रखा है, तो टोटल वॉल्यूम में से total volume minus soil solid घटा देंगे तो क्या चल जाएगा, ये वेट ऑफ वाटर, ठीक है। तो W माइनस डब्ल्यू एस क्या होगा, ये वेट ऑफ वाटर हो गया, ठीक है ना। तो वाटर कंटेंट बराबर क्या लिख देंगे, W minus W S upon W S, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, ये कर लो इसको, तो डब्लू से भाग दे देते हैं, तो W upon W S minus one, तो ऐसा कुछ दिया रहेगा तो हो जाएगा आंसर सही। तो देखिए ये तो नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये देखिए सी वाला ऑप्शन क्या है, सही है, ठीक है। ये भी नहीं होगा, ये प्लस है और यहाँ पे आ रहा था माइनस वन, तो क्या सही है हमारा, सी वाला सही है। फिर आगे देखते हैं, गामा सब मृदा का कोई निमग्न भार और गामा सेट इकाई भार, सेचुरेटेड भार, गामा डब्लू जो है पानी की इकाई भार है, तो उनकी सही सूत्र क्या है। तो देखिए अगर कोई सबमर्ज सबमर्ज गामा सब यानी कि डूबी हुई अवस्था में यूनिट वेट, मृदा का डूबी हुई अवस्था में यूनिट वेट, वो जो है गामा सेट पूरी तरीके से सेचुरेटेड Soil का यूनिट वेट और माइनस गामा डब्लू यानी कि यूनिट वेट ऑफ वाटर, ये होता है फार्मूला इसका, ठीक है। तो आप मिला लो कौन सा सही है। देखिए सी वाला जो है ऑप्शन है वो सही है, ठीक है ना। गामा सब बराबर gamma sat minus gamma W. अगला क्वेश्चन देखते हैं, bulk density of a soil, bulk density दे रखा है गामा टी का मान ग्राम पर सीसी में, एंड वाटर कंटेंट दे रखा है, डब्लू का मान दे रखा है, तो ड्राई डेंसिटी बताना है। तो गामा डी बराबर गामा टी अपान में वन प्लस डब्लू, तो गामा टी दे रखा है, डब्लू दे रखा है, तो गामा डी निकल जाएगा।
तो दो सौ अंठावन का आप कर लेना। इसका आंसर आने वाला है कितना, इसका आंसर आएगा सी वाला, ये वाला, ठीक है। The property of a soil due to the property of a soil due to which the loss in shear, ठीक है, cause by remoulding can be regain with the time is known as. तो अगर कोई Soil है, अगर कोई Soil है उस पर शियर फोर्स लगाएंगे तो वो क्या होगा, वो पूरी तरीके से, अ, वो टूट जाएगा, ठीक है ना। तो कोई Soil जो है ऐसे है तो उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो उसे हम तोड़ देंगे और फिर उसी वाटर कंटेंट पे उसे छोड़ देंगे तो वो अपने आप समय के साथ जो है उसमें लोड सहने की क्षमता जो है आ जाएगी। तो इस गुण को बोलते हैं हम लोग थिक्स थिक्सोट्रॉपी, ठीक है। इस गुण को बोलते हैं हम लोग क्या, थिक्सोट्रॉपी। तो Soil की पहले स्ट्रेंथ इतना थी, जब हमने उसे तोड़ दिया तो उसकी स्ट्रेंथ जो है घट गई, ठीक है। और फिर समय के साथ क्या होगी, बढ़ेगी, फिर हम तोड़ देंगे तो फिर कम हो जाएगी, फिर बढ़ेगी, फिर तोड़ देंगे, तो ऐसे इसका ग्राफ होता है, ठीक है ना। यहाँ इतना स्ट्रेंथ था, हमने तोड़ दिया तो इतना आ गया सीधा, फिर ये समय के साथ क्या होगा, बढ़ने लगा, फिर हमने तोड़ दिया तो फिर ये कम हो गया, फिर ये बढ़ने लगा, फिर तोड़ दिया तो फिर कम हो गया, फिर बढ़ने लगा। तो इस इसको बोलते हैं हम लोग समय के साथ जो स्ट्रेंथ है उसमें सहने की क्षमता आ जाती है तो उसे हम बोलते हैं थिक्सोट्रॉपी, ठीक है। और सेंसिटिविटी क्या होता है, सेंसिटिविटी होता है एस टी, सेंसिटिविटी को कहते हैं क्यू यू और बटा में क्यू यू। तो क्यू यू ये जो ये होता है अनडिस्टर्ब कंडीशन में और ये डिस्टर्ब कंडीशन में, ठीक है ना। तो देखिए इसको मैं बताता हूँ। क्यू यू का मतलब है कि स्ट्रेस सहने की क्षमता, जैसे कि यहाँ पे कोई Soil है तो अभी इस पे जो है हम लोड लगा रहे हैं तो ये जो है दस किलो न्यूटन पर सेंटीमीटर स्क्वायर या मीटर स्क्वायर का लोड ले रही है, ठीक है। इतना स्ट्रेस ये सह रही है। अब हम क्या करते हैं कि इसको कोड़ देते हैं, ठीक है ना। आप जानते हैं कोड़ना, इसको खन देते हैं, इसको खन देते हैं या कोड़ देते हैं। तो अब तो ये लूज हो जाएगा। तो अब हम इस पे लोड लगाएंगे तो क्या इसके लोड सहने की क्षमता सौ ही रहेगी? आप बताइए, नहीं रहेगी, ये क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है ना। तो वही है यहाँ पे कि सेंसिटिविटी जो है एस टी जो है क्यू यू यानी कि स्ट्रेस अनडिस्टर्ब कंडीशन में, अनडिस्टर्ब कंडीशन में अपान में क्यू यू डिस्टर्ब कंडीशन में, ठीक है ना, किसमें, डिस्टर्ब कंडीशन में। तो शुरुआत में जो है इसकी स्ट्रेंथ जब Soil, जब Soil ऐसे नेचुरल अवस्था में थी तो इसको बोलेंगे अनडिस्टर्ब कंडीशन, तो ये ज़्यादा लोड ले रही थी। फिर हमने इसको कोड़ दिया या खन दिया, ठीक है, तो अब इस पे लोड लगाएंगे तो इसको लोड सहने की क्षमता क्या हो गई रहेगी, कम हो गई रहेगी। तो यही वो है क्यू यू डिस्टर्ब कंडीशन में, यानी कि जब ये Soil को हमने कोड़ दिया है, लूज अवस्था में हो गई है, तो उसके स्ट्रेंथ सहने की क्षमता कितनी है, तो इन दोनों का जो अनुपात होता है उसी को हम बोलते हैं सेंसिटिविटी, ठीक है। और एक्टिविटी क्या होता है, एक्टिविटी क्या होता है, एक्टिविटी बराबर होता है प्लास्टिसिटी इंडेक्स अपान में सी डब्ल्यू। सी डब्ल्यू वो है कि दो माइक्रान से, दो माइक्रान से छोटे कणों का फाइनर परसेंटेज, यानी कि दो माइक्रान से छोटे कितने कण हैं उनका फाइनर परसेंटेज, ठीक है ना। और आईपी बराबर होता है, आप जानते हो कि liquid limit minus plastic limit, ठीक है ना। तो एक्टिविटी से ये पता चलता है कि कोई Soil वाटर के संपर्क में आने पे कितना स्वेल कर रही है, कितना फूल रही है और कितना श्रिंक कर रही है, यानी कि कितना संकुचित हो रही है, सिकुड़ रही है, ठीक है। तो एक्टिविटी से हमें ये पता चलता है। और सेंसिटिविटी से हमें ये पता चलता है कि कोई Soil उसको जब नेचुरल अवस्था में थी तो वो कितना लोड सह रही थी और मतलब कितना गुना लोड सह रही थी नेचुरल अवस्था में जब थी वो तब, और जब हमने उसको डिस्टर्ब कर दिया तो वो कितना लोड सह रही है, तो वो कितना गुना लोड सह रही थी वो बताती है, ठीक है। तो यहाँ पे थिक्सोट्रॉपी सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, valid range for degree of saturation, the degree of saturation of soil percentage. तो जो डिग्री ऑफ सैचुरेशन का मान होता है वो जीरो से ज़्यादा या जीरो के बराबर और हंड्रेड से ज़्यादा या हंड्रेड के कम होता है। तो देखिए डिग्री ऑफ सैचुरेशन बराबर वॉल्यूम ऑफ वाटर अपन में टोटल वॉइड्स होता है ना। तो अब बताइए कि जो वाटर है Soil में, Soil में वाटर का मान जीरो हो सकता है? तो हो सकता है, जब Soil पूरी तरीके से सूखी रहेगी तो वाटर नहीं रहेगा, तो एस का मान क्या होगा, जीरो, ठीक है। अब बताइए कि क्या ये तो जीरो हो गया। अब बताइए कि जो वाटर है वो वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स के बराबर हो सकता है? हाँ तो हो सकता है। कब होगा? जब Soil पूरी तरीके से सेचुरेट होगी, तो इसके जितने भी सारे वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स हैं उनमें क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ वाटर होगा। तो ये क्या हो जाएगा, ये दोनों बराबर हो जाएंगे, तो एस का मान कितना आ जाएगा, वन, ठीक है ना। अब कोई कंडीशन है तो अब एक जीरो भी हो गया, वन भी हो गया। अब मान लीजिए कि जो वाटर का आयतन है, वॉल्यूम ऑफ वाटर, वो, अ, इससे जा, इससे क्या है, वॉल्यूम ऑफ वॉइड से कम है और ना तो पूरा सूखा है और ना ही पूरा सेचुरेटेड है, मान लो पार्शियली सेचुरेटेड है, तो उस कंडीशन में जो एस का मान आएगा वो जीरो और वन के बीच में आएगा, ठीक है, जीरो और वन के बीच में आएगा वो, ठीक है ना। तो अब इसे लिखेंगे कैसे, तो इसे ऐसे ही लिखेंगे, जीरो भी हो सकता है, जीरो से ज़्यादा भी हो सकता है, सौ भी हो सकता है और सौ से कम भी हो सकता है। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है सही कर देंगे। Water content of a soil can be, तो वाटर कंटेंट क्या होता है, water content W W upon में डब्ल्यू एस। तो वाटर कंटेंट क्या जीरो हो सकता है? तो हाँ जीरो हो सकता है, ठीक है ना। अगर सूखी रहेगी, मृदा सूखी रहेगी तो वाटर रहेगा ही नहीं, तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब बताइए कि क्या ये वेट ऑफ वाटर है वो वेट ऑफ Soil के बराबर हो सकता है? वेट ऑफ वाटर क्या है, वेट ऑफ Soil के, देखिए वहाँ पे वॉल्यूम की बात हो रही थी डिग्री ऑफ सेचुरेशन में, और यहाँ पे भार की बात हो रही है, है ना। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे भार की बात हो रही है। तो क्या weight of water weight of soil solid के बराबर हो सकता है? तो हाँ हो सकता है, ठीक है ना। वेट ऑफ वाटर जो है वेट ऑफ Soil के बराबर हो सकता है, ठीक है ना। कब होगा, जब जो है Soil, Soil जो है बहुत लूज कंडीशन में होगी और उसके जितने भी सारे रंध्र होंगे उनमें वाटर भरा होगा, ठीक है। तो ये जो है वन भी हो जाएगा, जीरो भी हो जाएगा, लेकिन क्या जो है जीरो से कम होगा? नहीं ना होगा। और जब वन हो गया तो ये क्या होगा कि ऐसी भी कंडीशन आएगी कि ये वन से ज़्यादा भी होगा, है ना। तो इसको कैसे लिखेंगे, तो वाटर कंटेंट का जो मान है वो जीरो या जीरो से अधिक होगा, इसको ऐसे लिखेंगे, जीरो भी हो सकता है और जीरो से अधिक भी हो सकता है।
तो यहाँ पे ऑप्शन क्या है देख लेते हैं, नेवर ग्रेटर देन हंड्रेड, तो कह रहा है कि कभी नहीं हंड्रेड से अधिक होगा, तो हमने देखा कि ये हंड्रेड से अधिक हो सकता है। Take value only from zero to hundred, ये जीरो से ज़्यादा है और एक से भी ज़्यादा है तो ये भी नहीं होगा। फिर से बी लेस देन जीरो, जीरो से कम तो होगा ही नहीं। बी ग्रेटर देन हंड्रेड परसेंट, तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन जो है सही कर देंगे, हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा है, ठीक है। ऊपर वाले तीनों ऑप्शन नहीं मैच कर रहे थे, ये वाला मैच कर रहा है तो इसी को सही कर देंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, water content of a sample of soil is the shrinkage limit. अब water content, water content of a soil sample is at the shrinkage limit, shrinkage limit पे वाटर कंटेंट की बात कर रहा है। Which of the following parameter will not be affected, कौन सा जो है इनमें से अफेक्टेड नहीं होगा by reduction in the water content of soil. तो वाटर कंटेंट जो है कम करेंगे तो चारों ऑप्शन में से कौन सा अफेक्टेड नहीं होगा। तो क्या दे रखा है, वॉल्यूम ऑफ Soil, Soil का आयतन, बल्क डेंसिटी ऑफ Soil यानी कि गामा टी, और डिग्री ऑफ सैचुरेशन एस, और एयर कंटेंट। तो यहाँ पे जो है वॉल्यूम है Soil का वो नहीं चेंज होगा। देखिए ये क्या है, Soil है, इसका ये फेज डायग्राम है, ठीक है ना। अब ये श्रिंकेज लिमिट पे है, तो श्रिंकेज लिमिट वह लिमिट होती है, श्रिंकेज लिमिट वह लिमिट होती है जिस पे Soil पूरी तरीके से सैचुरेट होती है, ठीक है। Soil क्या होती है, पूरी तरीके से सैचुरेट होती है। अब श्रिंकेज लिमिट से, श्रिंकेज लिमिट से वाटर और कम करेंगे ना तो इसका आयतन तो कम होगा नहीं। अगर वाटर कम करेंगे तो इसका आयतन चेंज होगा नहीं, ठीक है, और इसका आयतन चेंज नहीं होगा। श्रिंकेज लिमिट जो है वह लिमिट होती है जिसपे Soil क्या होती है, पूरी तरीके से सेचुरेट होती है, और ये सॉलिड स्टेट में होती है। कौन सी स्टेट में, सॉलिड, सॉलिड स्टेट में होती है। अगर श्रिंकेज लिमिट से वाटर हमने और कम किया तो soil saturate, sorry, soil, soil क्या होगी, उसका आयतन कम नहीं होगा, भले ही ये पार्शियली सैचुरेटेड हो जाए या ड्राई हो जाए, ठीक है ना। तो श्रिंकेज लिमिट पे Soil पूरी तरीके से सैचुरेट होती है और उससे अगर हम वाटर कम करेंगे तो इसका आयतन क्या होगा, चेंज नहीं होगा। तो अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे पूछ रहा है वही कि इनमें से कौन सा प्रभावित नहीं होगा। तो अगर श्रिंकेज लिमिट से हमने इसको, इसका जो वाटर कंटेंट है उसको जब घटाया तो इसका आयतन चेंज नहीं होगा, ठीक है ना। तो पहला वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, इसका आयतन चेंज नहीं होगा। अब बात कर लेते हैं बल्क डेंसिटी की। तो गामा टी बराबर क्या होता है, वेट ऑफ Soil अपान में वॉल्यूम। तो अगर वाटर कंटेंट घटेगा तो वेट ऑफ Soil क्या होता है, टोटल वेट होता है ना, ये वेट ऑफ Soil यानी कि पूरे Soil का वेट। तो इसमें क्या है, मृदा कणों का भार प्लस वाटर का भार। तो अब वाटर कम हो रहा है तो ये भी क्या होगा, कम होगा, ठीक है। अब डिग्री ऑफ सेचुरेशन ये क्या होता है, volume of water, volume of water upon में वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स। तो ये आयतन जब वाटर निकलेगा तो वाटर का आयतन कम होगा ना, तो ये भी चेंज हो जाएगा। फिर एयर कंटेंट, तो वाटर जब हट रहा है तो जो खाली स्थान बचेगा उसमें कौन आ जाएगा, उसमें एयर आएगा, तो एयर कंटेंट बढ़ जाएगा। तो ये तीनों के तीनों प्रभावित होंगे, केवल उसका आयतन प्रभावित नहीं होगा। समझ गए, पहला वाला ऑप्शन सही है। The property of sand by virtue of which it which it take any desired pattern shape under pressure and retain it after the pressure is removed is known as. क्या कह रहा है, बालू का कण जिसके कारण दाब के अंतर्गत वांछित पैटर्न आकृति बनाता है, फिर और दाब हटाने से अपनी आकृति में आप अपनी आकृति यही आकृति बनी रहती है। तो कोई भी चीज़ रहेगा तो प्रेशर दबाएँ, प्रेशर डालेंगे उस पर तो वो किसी भी चीज़ में ढल जाएगा और फिर हटा लेंगे तो वो उसी अवस्था में बना रहेगा। तो उस स्थिति को हम जो है प्लास्टिसिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्लास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी वो स्टेज होती है कि अगर कोई भी वस्तु है तो जिसको हम जिस रूप में फोल्ड कर देंगे, मोड़ मोड़ देंगे या कुछ भी कर देंगे तो वो उसी रूप में रहेगा, ठीक है ना, उसको किसी रूप में ढाल सकते हैं। तो यही हो जाती है हमारी प्लास्टिसिटी। अगला क्वेश्चन क्या है, natural N A T U natural state of a sand deposit point six, point two and point four. किसी बालू निक्षेप की अत्यधिक, देखिए अत्यधिक सघन ढीली और प्राकृतिक अवस्था में रिक्तता अनुपात जो है वॉइड रेशियो का मान दे रखा है, और इसके बाद से क्रमशः इतना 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 है तो बालू का निक्षेपित अपेक्षित घनत्व यानी कि आईडी का मान पूछ रखा है, ठीक है ना। तो ये निकाल देंगे ई मैक्स माइनस ई अपान में E max minus E minimum, ठीक है, तो ये कर लोगे आप। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, the maximum possible void ratio for a uniformly graded, uniformly graded sand for a practically spherical grain. तो अगर पूरी तरीके से यूनिफॉर्मली ग्रेडेड रहेगी ना कोई भी सैंड, तो उसका जो मैक्सिमम वॉइड रेशियो आता है ई का मान पॉइंट नाइन वन आता है, ठीक है। और E minimum, minimum void ratio का मान आएगा वो पॉइंट थ्री फाइव आएगा, ठीक है। और एन मैक्सिमम, मैक्सिमम पोरोसिटी का मान आएगा पॉइंट फोर सेवन और मिनिमम आएगा पॉइंट टू सिक्स। तो इसमें से देख लो, इसमें से देख लो पॉइंट थ्री थ्री दे रखा है, point six six, point five five, point four seven, इसमें से कोई नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये सवाल गलत ही है, ऑप्शन गलत दिए हैं इसमें। इसमें सही होगा पॉइंट नाइन वन, क्या सही होगा, पॉइंट नाइन वन सही होगा, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, what is the relative density of a sand if the sand in C two, C two का मतलब होता है कि जो सैंड है ज़मीन में उसी कंडीशन में, इज इन डेंसेस्ट स्टेट। तो Soil अगर डेंस कंडीशन में है, Soil अगर डेंस कंडीशन में है तो रिलेटिव डेंसिटी का मान पूछ रहा है, यानी कि आईडी का मान, आईडी का मान क्या है पूछ रहा है। तो अगर Soil पूरी तरीके से डेंस होगी ना तो आईडी का मान जो है वन होगा। थियोरेटिकल रूप से देखें ये वन तो होगा नहीं कभी, ये क्या होगा कि वन से कम ही रहता है लेकिन वन के एकदम करीब रहता है, ठीक है ना। तो ये क्या होगा, वन होगा। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है जीरो वन जीरो और वन के बीच में ग्रेटर देन वन, तो यहाँ पे वन वाला जो ऑप्शन है उसे हम सही कर देंगे, क्योंकि ये क्या है पूरी तरीके से डेंस है। और आप देखते हो कि आईडी बराबर अभी ऊपर देखा हमने ई मैक्स माइनस ई अपान में E max minus E minimum, तो जब पूरी तरीके से डेंस रहेगी, पूरी तरीके से डेंस रहेगी तो ये जो ई का मान है नेचुरल कंडीशन में वॉइड रेशियो का मान क्या होगा, कम होगा ना। तो ये क्या होगा, ई मिनिमम के लगभग करीब होगा, ई मिनिमम के करीब होगा। तो ई मैक्स माइनस ऊपर वाला भी ई मिनिमम और ई मैक्स माइनस नीचे वाला भी ई मिनिमम, ई मिनिमम, तो क्या हो जाएगा ये वन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, density index is the term use to express relative compaction of. तो आईडी जो है ना रिलेटिव डेंसिटी, ये cohesionless, C O H E S I O N L E double S, तो ये कोहेजनलेस Soil के लिए यूज किया जाता है।
डेंसिटी इंडेक्स तो देख लेते हैं कोहेजन लेस Soil ओनली, तो इसे सही कह देते हैं। अगर cohesive soil C O H E S I V E double S I V cohesive soil या कोहेजन लेस Soil, इन दोनों के लिए अगर व्यक्त करना है ना कि कितना वो डेंस है, कंडीशन डेंस है, तो इसके लिए रिलेटिव कॉम्पैक्शन यूज किया जाता है। रिलेटिव कॉम्पैक्शन यूज किया जाता है गामा डी अपान में गामा मैक्स, ठीक है। ये कोहेसिव और कोहेशन लेस दोनों Soil के लिए होता है। अगला सवाल देख लेते हैं। तो अगला सवाल क्या है, the ratio of the ratio of the difference between the void ratio of soil in the loosest condition. तो देखिए आप इसको पढ़ोगे ना तो ये जो है सारे के सारे ऑप्शन जो है इसके सही होंगे, ठीक है। ये degree of density, relative density और डेंसिटी इंडेक्स तीनों के तीनों नाम जो है एक ही चीज़ के हैं। वो क्या चीज़ है, वो है आईडी। ये तीनों के तीनों नाम इसी के हैं और यहाँ पे ऑल ऑफ द एबव जो है सही होगा। और यहाँ पे पढ़ोगे तो ये कहेगा कि ई मैक्स माइनस ई अपान में E max minus E minimum, तो डी वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। The relative density of a soil having maximum dry density, relative density क्या है, मैक्सिमम ड्राई डेंसिटी जो है दिया रखा है टू, मिनिमम ड्राई डेंसिटी रखा है वन पॉइंट टू और नेचुरल कंडीशन में दे रखा है वन पॉइंट सिक्स। तो देखिए इसका ये होता है, इसको जो है अब लिखते हैं, अब गामा डी के रूप में लिखेंगे तो ये क्या होगा, gamma D minus gamma D, gamma D minimum, ठीक है ना, अपान में gamma D maximum minus gamma D minimum into into अब देखिए यहाँ पे जगह नहीं है तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ और गुणे में क्या होगा, गामा डी मैक्स अपान में गामा डी, ये होता है इसका फार्मूला, ठीक है। तो एक बार ये और लिख देता हूँ मैं, गामा डी बराबर क्या होता है, सॉरी आई डी बराबर क्या होता है, gamma D minus gamma D minimum अपान में gamma D max minus gamma D minimum into gamma D max अपान में गामा डी इंटू हंड्रेड, ठीक है ना। तो ये फार्मूला होता है और आप जो है इस पर रख के लगा लोगे। और ये कहाँ से आता है, ये कहाँ से आता है, तो हमने एक पढ़ा है ना अभी, गामा डी बराबर जी गामा डब्लू अपान में वन प्लस ई, ये हमने पढ़ा है। तो कोई भी Soil रहेगी तो क्या उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी बदल जाएगी और वाटर का जो यूनिट वेट होता है वो बदल जाएगा? दोनों नहीं बदलेंगे ना, तो ये क्या रहेंगे, दोनों कांस्टेंट रहेंगे, ठीक है। अब एक बात बताइए कि अगर वो Soil लूज कंडीशन में होगी, लूजली कंडीशन में होगी, तो ई का मान क्या होगा, ई का मान क्या होगा, मैक्सिमम होगा। तो ई क्या होगा, ई मैक्स होगा, ठीक है ना। तो जब ई अधिकतम होगा तो गामा डी क्या होगा, मिनिमम होगा, ठीक है। और इसी तरीके से, इसी तरीके से अगर Soil पूरी तरीके से डेंस कंडीशन में रहेगी तो ई का मान क्या होगा, वन प्लस ई का मान क्या होगा, कम होगा। डेंस है तो वॉइड रेशियो क्या होगा, कम होगा, तो ई मिनिमम, ठीक है। तो जब ई मिनिमम रहेगा तो गामा डी क्या होगा, मैक्स होगा, ठीक है ना। तो यहाँ से अब ये निकाल लिए ना, तो अब I D बराबर क्या होता है, ई मैक्स माइनस ई अपान में E max minus E minimum. तो यहाँ पे मैक्स की जगह पे गामा डी का मान क्या आ रहा था, जब ई मैक्स था तो क्या आ रहा था, मिनिमम, और ई जब मिनिमम था तो क्या आ रहा था, मैक्स, ठीक है। और ई की जगह पे क्या रखेंगे, गामा डी। तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो वही जो फार्मूला लिखा था मैंने वही आएगा, ठीक है। तो इसका दो सौ उनहत्तर नंबर का आंसर आप करोगे तो बी वाला आएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। A coarse grain soil, a coarse grain soil has void ratio point seven eight and specific gravity दे रखा है टू टू सिक्स नाइन, जी का मान दे रखा है। Critical gradient with quick sand condition, तो आई बराबर क्या हो जाएगा, जी माइनस वन अपन में वन प्लस ई, ठीक है ना। तो जी का मान भी दे रखा है और ई का मान भी दे रखा है, तो आप इसको सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो आप इसको सॉल्व करोगे तो पॉइंट फोर नाइन आएगा, ए वाला ऑप्शन जो है सही होगा, point four nine. The total mass of a total mass of a one point two cubic metre volume, ये क्या दे रखा है, one point two kilometre two metre cube जो है आयतन दे रखा है। Soil इज कितना है, टू पॉइंट फोर, ठीक है ना, two point four M G, two point four M G. If the if the soil at the moisture content of, moisture content इसमें कह रहा है वाटर कंटेंट पच्चीस प्रतिशत हो तो ड्राई डेंसिटी जो है बताओ। तो ड्राई डेंसिटी क्या हो जाएगा, गामा डी बराबर गामा टी अपन में वन प्लस डब्लू, ठीक है। तो डब्लू का मान दे रखा है और हमें गामा टी निकालना है, तो टू पॉइंट फोर दे रखा है, ठीक है, टू पॉइंट फोर Two point four K G M G. तो ये क्या है, ये मास है और ये वॉल्यूम है, तो मास बटा में वॉल्यूम करेंगे तो क्या निकल जाएगा, ये ये गामा टी निकल जाएगा, है ना। मास बटा में वॉल्यूम करेंगे तो क्या निकल जाएगा, वो गामा टी निकल जाएगा। और गामा टी निकल जाएगा तो हमको फार्मूला पता ही है, ठीक है, तो उससे हम कैलकुलेट कर लेंगे। तो इसको मैं छोड़ देता हूँ। अब अगला सवाल देखते हैं, ये कहाँ गया, अगला कहाँ गया। अगला सवाल है, एक मिट्टी के नमूने में संकुचन सीमा यानी कि डब्ल्यू एस श्रिंकेज लिमिट और विशिष्ट गुरुत्व 2.7 है, तो संकुचन सीमा पर सिल्ट की सरंध्रता, तो सिल्ट की सरंध्रता क्या रहा है, एन का मान बताना। तो जब डब्ल्यू एस श्रिंकेज लिमिट पे होता है तो Soil पूरी तरीके से सेचुरेट होती है, ठीक है ना, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। तो डिग्री ऑफ सेचुरेशन क्या हो जाएगा, वन। तो यहाँ पे जी डब्ल्यू बराबर एस ई, ठीक है, तो डिग्री ऑफ सेचुरेशन का मान वन है और श्रिंकेज लिमिट यानी कि वाटर कंटेंट का मान दे रखा है कितना, दस प्रतिशत, और जी का मान दे रखा है टू पॉइंट सेवन, तो ये कितना आ जाएगा पॉइंट टू सेवन। तो इसको प्रतिशत में बदलोगे तो कितना हो जाएगा सत्ताईस प्रतिशत। तो ये पहला वाला ऑप्शन क्या है, सही है। Density index for a natural soil is use to express, तो डेंसिटी इंडेक्स जो है आईडी क्यों uh, क्यों हम यूज करते हैं, तो ये जो है uh, वो कितना डेंस है, रिलेटिव डेंसिटी देखते हैं, ठीक है ना, वो कितना डेंस है इसको हम प्रदर्शित करने के लिए आईडी का मान कैलकुलेट करते हैं। तो परसेंटेज वॉइड्स पोरोसिटी ये होता है, ये नहीं करते हैं हम। रिलेटिव कॉम्पैक्टनेस, तो वो कितना डेंस है ये हम डिनोट कर कर डिनोट करने के लिए करते हैं, ठीक है। तो बी वाला ऑप्शन क्या है, सही है। शियर स्ट्रेंथ ऑफ क्ले इसके लिए नहीं करते, स्पेसिफिक ग्रेविटी के लिए भी नहीं करते हैं। अगला ऑप्शन क्या है, a dry soil, a dry soil of has mass specific gravity. देखिए मास स्पेसिफिक ग्रेविटी कह रहा है ना, तो ये गामा टी, सॉरी हाँ ये गामा टी यहाँ से मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो ये मास स्पेसिफिक ग्रेविटी कह रहा है तो ये जी टी का मान दे रखा है, ठीक है ना, of its specific gravity 2.7, और जी ये वाला जी होता है ये Soil के कणों का होता है, ठीक है, डब्ल्यू एस इनका भार होता है, ठीक है ना। और ये वाला जी टी है ये टोटल Soil का भार है, आप समझो ये ऐसे कंफ्यूजन हो रहा होगा। ये फेज डायग्राम हो गया ना, तो इधर Soil सॉलिड होता है और ये यहाँ से यहाँ तक पूरा Soil है, तो ये 2.7 है ना, 2.7 इसका दे रखा है स्पेसिफिक ग्रेविटी, और ये वन पॉइंट थ्री है ना, ये टोटल का दे रखा है, इन पूरे का, समझ रहे हो। तो अब देखिए कोई भी Soil रहेगा तो उसमें उसका भार किस कारण से होगा, मुख्य रूप से तो मृदा के कण जो होंगे उन्हीं का ना भार होगा। तो इसलिए जो जी का मान है, इस वाले जी का मान इस वजह से ज़्यादा है, ठीक है ना, क्योंकि इसका भार ज़्यादा है और आयतन कम है, तो इसका जो है डेंसिटी ज़्यादा है, ठीक है। और टोटल का मान कम है, क्यों कम है, क्योंकि टोटल का जो मान है वो इसी के कारण तो है ज़्यादा। तो अब यही है और इसमें इतने का भाग दे देंगे तो क्या आएगा, कम ही ना हो जाएगा। तो ये चीज़ है। तो यहाँ पे जी टी का मान दे रखा है, जी टी का मान दे रखा है और जी का मान दे रखा है। तो अब क्या पूछा है कि वॉइड रेशियो ई का मान बताना है। तो जी टी बराबर क्या होता है, गामा टी अपान में गामा डब्लू। तो यहाँ से गामा डब्लू का मान वन रख देंगे तो यहाँ पे गामा टी का मान निकल जाएगा, ठीक है ना। गामा टी जी टी की जगह पे ये वाला वैल्यू रखेंगे, ठीक है, वन पॉइंट थ्री फाइव। तो यहाँ से गामा टी मिल गया। अब जी दे रखा है तो गामा, तो हमें बताना है वॉइड रेशियो, ठीक है। तो गामा डी बराबर क्या होता है, गामा डी बराबर क्या होता है, देखिए ये ड्राई Soil मास है ना, तो ये ड्राई Soil मास है तो ये जी डी हो गया और ये गामा डी हो गया और ये गामा डब्ल्यू हो गया, ठीक है ना। तो अभी मैं जो गामा टी कह रहा था वो गामा डी है, यहाँ पे ड्राई Soil कहा है, ठीक है। तो गामा डी बराबर जी गामा डब्ल्यू अपान में वन प्लस ई, तो गामा डी निकल गया, जी का मान टू पॉइंट सेवन दे रखा है, गामा डब्ल्यू के जगह पे वन रख देंगे तो यहाँ से ई निकल जाएगा। तो इसको आप कर लीजिएगा। Given mathematical equation rho by M represented by the term of soil mechanics, तो इसे डेंसिटी कहते हैं, ठीक है ना। घनत्व बराबर द्रव्यमान बटा में आयतन, तो इसे डेंसिटी ऑफ Soil कहते हैं। वाटर कंटेंट नहीं कहते, सेचुरेटेड नहीं कहते, बियॉन्ड वेट भी नहीं कहते। बियॉन्ड वेट का मतलब कि डूबी हुई अवस्था में उसका भार। अगला क्वेश्चन क्या है, एक coarse grain soil has void ratio दे रखा है, स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखा है, क्रिटिकल ग्रेडियंट ज्ञात करना है। तो क्रिटिकल ग्रेडियंट वन हो जाएगा, आप हमको दिख रहा है, आपको दिख रहा है कि नहीं। अब टू पॉइंट सेवन फाइव में से वन घटाओगे तो कितना हो जाएगा, वन पॉइंट सेवन फाइव, और नीचे वन प्लस ई है, ई का मान दे रखा है पॉइंट सेवन फाइव, तो पॉइंट सेवन फाइव करोगे तो ये वन पॉइंट सेवन फाइव ये भी हो गया और ऊपर भी हो गया, तो कट के क्या हो जाएगा वन, तो सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा सही।
Specific gravity, specific gravity is also called, तो स्पेसिफिक ग्रेविटी को और क्या कहा जाता है? रिलेटिव डेंसिटी ये नहीं कहा जाता, मास डेंसिटी ये नहीं कहा जाता, स्पेसिफिक वेट, वेट डेंसिटी, तो क्या कहा जाता है बताइए? स्पेसिफिक ग्रेविटी को क्या कहा जाता है? रिलेटिव डेंसिटी, रिलेटिव डेंसिटी तो आईडी को बोलते हैं, ठीक है ना। और मास डेंसिटी, मास डेंसिटी क्या होता है? मास डेंसिटी होता है घनत्व बराबर द्रव्यमान बटा में आयतन। और स्पेसिफिक वेट ये होता है कि इकाई आयतन का भार, इसको बोलते हैं <clears throat> स्पेसिफिक वेट। और वेट डेंसिटी, तो यहाँ पे क्या सही करोगे? तो इसे हम सही करेंगे रिलेटिव डेंसिटी, ठीक है ना, रिलेटिव डेंसिटी सही करेंगे, क्योंकि ये जो है स्पेसिफिक ग्रेविटी से हमें ये पता चलता है कि कोई भी Soil है उसका जो है वाटर की तुलना में उसकी डेंसिटी कितनी है, वो कितना भारी है, ठीक है ना। तो ये वाटर के सापेक्ष में बताता है, तो इसे हम रिलेटिव डेंसिटी जो है सही करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे स्पेसिफिक वेट, स्पेसिफिक वेट दे रख-, दे रखा है, तो ये नहीं है, इसको हम सही करेंगे। अगला सवाल देख लेते हैं। If a soil sample, soil sample है उसका वेट है point one eight K G, having volume दे रखा है इतना, ड्राई यूनिट वेट आप इतना दे रखा है, गामा डी का मान दे रखा है, is mix with point two K G of water then the water content. तो देखिए, if a soil sample, soil sample है कोई, उसका वेट इतना दे रखा है पॉइंट वन एट के जी, ठीक है, हैविंग ए वॉल्यूम और उसका आयतन है इतना, और ड्राई डेंसिटी क्या दे रखा है एक हज़ार सोलह सौ के जी पर मीटर क्यूब, ठीक है, उसकी ड्राई डेंसिटी है उसी Soil की, और उसमें जो है पॉइंट जीरो टू के जी जो है वाटर और मिला दे रहा है, मिक्स वाटर। तो अब पूछ रहा है कि वाटर कंटेंट कितना होगा। तो देखिए ये ड्राई डेंसिटी दे रखा है, ठीक है ना, गामा डी दे रखा है, तो गामा डी का मान सोलह सौ के जी पर मीटर क्यूब हो गया है ना, गामा डी का मान सोलह सौ के जी पर मीटर क्यूब हो गया। तो अब हम इसे कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है, इसको डेंसिटी में बदल लेते हैं। तो गामा टी करेंगे तो पॉइंट वन एट अपान में देखिए ये इसको कर देंगे तो कितना है एक दो तीन, एक दो तीन बराबर इंटू वन। तो अब ये ऊपर करेंगे तो ये टेन कितना हो जाएगा, ये एक दो तीन चार जीरो हो जाएगा, ठीक है ना, समझ रहे हैं। तो ये कितना हो जाएगा अठारह सौ के जी पर मीटर क्यूब, अठारह सौ के जी पर मीटर क्यूब हो गया ये। गामा टी मान लीजिए कि अठारह सौ के जी पर मीटर क्यूब हो गया और गामा डी हो गया सोलह सौ के जी पर मीटर क्यूब, ठीक है। तो दोनों का आयतन तो सेम हो गया ना। अब गामा डी में क्या होता है, गामा डी बराबर होता है weight of soil solid upon में वॉल्यूम। तो ये सोलह सौ क्या है, सोलह सौ क्या है, वेट ऑफ Soil सॉलिड है। और ये अठारह सौ जो दे रखा है इसमें क्या है कि अब सोलह सौ में से दो सौ घटा देंगे तो जो दो सौ आएगा वो क्या होगा, वो वाटर का भार होगा, ठीक है ना। तो वाटर का भार कितना हो जाएगा, दो सौ, ठीक है। तो ये दो सौ वाटर का भार हो गया, सही है। और point two K G, point zero two K G, तो इसको अगर ग्राम में चेंज करेंगे, इसको ऐसे चेंज करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये भी point two, point zero two K G हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये भी चेंज हो जाएगा इसमें, तो दोनों को जोड़ देंगे तो point zero two plus point zero two तो point zero four K G, point zero four K G ये हो गया water, total weight of water. और सॉलिड कितना था, सॉलिड कितना था, जीरो पॉइंट जीरो फोर अपान में ये क्या सोलह सौ था, ठीक है ना, और इंटू हंड्रेड, तो हंड्रेड से हंड्रेड कट गया और ये कितना हो जाएगा चार चौके सोलह, और फिर चार को ऊपर करेंगे तो ये कितना हो जाएगा पच्चीस, तो पच्चीस प्रतिशत जो है बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा सही, ठीक है ना। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन क्या हो गया सही। Which one of the following statement is correct, और तो अब पूछ रहा है कि इनमें से जो है कौन सा स्टेटमेंट क्या है करेक्ट है। तो क्या है option, grain size is primary criteria, grain size primary criteria मतलब कि मुख्य criteria for classification of coarse as well as fine grained. तो क्लासिफिकेशन के लिए क्या ये प्राइमरी क्राइटेरिया है? तो ये नहीं है, इसके अलावा भी और सारे हैं क्लासिफिकेशन करने के लिए। Grain size is primary criteria for our classification of coarse grain soil. तो कोर्स ग्रेन Soil के लिए ये जो है प्राइमरी क्राइटेरिया है। Plasticity curve classified as coarse grain soil, तो प्लास्टिसिटी कर्व जो होता है वो फाइन ग्रेन Soil के लिए होता है ना। Plasticity characteristic related to classification coarse grain, तो ये जो है प्लास्टिसिटी वाला फाइन ग्रेन के लिए होता है। जो हम लोग प्लास्टिसिटी जो होता है प्लास्टिसिटी वाला, तो ये होता है फाइन ग्रेन के लिए, ठीक है ना। ये ए लाइन हो गया, ये पचास से ऊपर, ये पैंतीस हो गया, तो ये फाइन ग्रेन Soil के लिए क्लासिफिकेशन हो गया। और Soil का जो हम इसको क्लासीफाई करते हैं तो इसको जो है सीव एनालिसिस द्वारा अगर करते हैं तो एक कोर्स ग्रेन Soil, एक फाइन ग्रेन Soil, ठीक है। तो फाइन ग्रेन Soil जो पचहत्तर माइक्रान से कम होती है तो उसके लिए हम उसके लिए हम पिपेट मेथड और हाइड्रोमीटर हाइड्रोमीटर का यूज़ करते हैं, पिपेट का और हाइड्रोमीटर का यूज़ करते हैं सेडिमेंटेशन मेथड द्वारा। और इसका क्लासिफिकेशन जो है साइज द्वारा करते हैं, सीव द्वारा, चालनी से चाल करके। तो यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन क्या है, गलत है, ठीक है ना। ये दोनों की बात कर रहा है, फाइन ग्रेंड और कोर्स ग्रेंड दोनों के लिए, जबकि हम कोर्स ग्रेंड के लिए साइज यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है सही है। दो सौ अस्सी नंबर क्या कर रहा है, number of phase of a soil mass. तो Soil जो मास होती है उसको जनरली हम मानते हैं कि पार्शियली सेचुरेटेड है, तो वो थ्री फेज डायग्राम बनता है उसका, ठीक है। तो ए वाला ऑप्शन क्या है उसका सही है। और दो रहेगी, या तो ड्राई रहेगी या तो सेचुरेटेड रहेगी। The relationship between bulk density and dry density, तो ये हमने कितनी बार पढ़ा है इस फार्मूले को, तो ये वाला बी वाला ऑप्शन क्या है, सही है, ठीक है ना। अब तो याद हो गया होगा। Soil consider has a system of, तो Soil को जो है थ्री फेज सिस्टम कंसीडर किया जाता है, ठीक है। अभी हमने ऊपर देखा ना, पार्शियली सेचुरेटेड मानते हैं तो थ्री फेज डायग्राम उसका बनता है, तो ये थ्री फेज सिस्टम। क्या है, the diameter of sieve use for finding the liquid limit. तो लिक्विड लिमिट ज्ञात करने के लिए हम लोग डायमीटर कौन सा यूज करते हैं, तो लिक्विड लिमिट ज्ञात करने के लिए हम जो हमने चार सौ पच्चीस माइक्रान का जो है सीव यूज करते हैं, ठीक है। चार सौ माइक्रान सीव से जो है इसे चाल करके और सौ ग्राम एक सौ बीस ग्राम जो सैंपल होता है उसे लेकर के हम लोग टेस्ट करते हैं, ठीक है ना।
तो यहाँ पर जो है ये वाला ऑप्शन, डी वाला ऑप्शन जो है सही है। अब अगला क्या कह रहा है question, the most accurate method, most most accurate accurate method use in the laboratory to determine the water content. तो लेबोरेटरी में वाटर कंटेंट ज्ञात करने के लिए मोस्ट एक्यूरेट मेथड कौन सा होता है? तो ओवन ड्राई मेथड जो है सबसे मोस्ट एक्यूरेट मेथड होता है वाटर कंटेंट ज्ञात करने के लिए। तो ये होता है इसका पहला वाला ऑप्शन क्या है, सही है, ठीक है। और सैंड बाथ मेथड और रेडिएशन मेथड ये दोनों जो है फील्ड मेथड है, ठीक है ना। और कैल्शियम कार्बाइड मेथड जो है वाटर कंटेंट ज्ञात करने के लिए क्विक मेथड है। क्या है? क्विक मेथड। इससे पाँच से सात मिनट में हम वाटर कंटेंट ज्ञात कर लेते हैं। और इसमें क्या निकलता है, एसिटिलीन गैस निकलती है। तो हमने जो है basic definition and their relationship इस चैप्टर से सारे क्वेश्चन जो है हमने कर लिए। तो हमने अब तक जो है टोटल 300 क्वेश्चन कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपनों को दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक है। और चैनल के साथ बने रहिए। अगर मैंने कुछ गलत बताया हो तो उसे कमेंट में बता दें। अगर आपको कुछ डाउट है तो उसे आप कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। और बस चैनल अब मेरे साथ बने रहिए आप, और ऐसे ही और भी Objective के क्वेश्चन लाएंगे। तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार, जय हिंद।